दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे स्नेहंकुर्देशिंग पर छोटी प्यारी रंगी न तितलिया, लुभाती सदा हमारे मन को बाग में फुलों पर उड़ती, सुन्दर तार देती सुरुष्टी को इसी तितली पर यह बहुत सुन्दर लिवन्द तितली, रंगविरंगी बहुती चोटी और सुन्दर सी जीव होती है हम सभी अपने घरों के आसपास, अत्वा बगीचों में तितलिया देखना पसंद करते है तितली के चार पंको होते हैं, वे बहुत कॉमन और रंगविरंगे होते है जिनके आर पार देखा जा सकता है उसकी छोटी सी सून्ड ही उसका मुह है तितलिया पेड पवधों से अपना भोजन प्राप्त करती है अत्वा पेडों के पत्तों को खाकर अपना जीवन म्यापन करती है तितलि का अवसरन आयुकाल 2-4 हपतों का होता है केटर फीलर से तितलियों का जन्म बड़ा ही रोमान चकारी है तितली के पास छपे, दो एंटेना, एक सीर, योगी काखे, एक छाती और एक पेट है तितली अपने अंडे पेड के पत्तों पर देती है तितली अपने पेरों से हर चीज का स्वाद लेती है तितली की आंक में 6000 लेंस होते है जिसकी वज़े से वो अल्ट्रावाइलट किर्णों को भी देख सकती है उसका रूप, रंग, आकार, चरित्र, सब कुछ अतिप्रिय, अतिसुन्दर होता है ऐसा लगता है मानो प्रकूरती की सबसे सुन्दर सरचना बस सियह जीव है परों पर अलग-अलग अकूरतियां बनी होती है सच में तितली बाग की रानी है बच्चे तितली पकडने के लिए उनके पीछे दवडते है हमें उनको समझा देना चाहिए कि वे उसे केवल देखने का मजा ले विशेश तद्ने बताते हैं कि आज से 30 साल पहले जितनी तितलियां हमारे भूम अंडल में थी आज के युग में नहीं है और यह सब हमारी किये हुए विनाश का परिनामी हम सभी मानो जाती को उनकी रक्षा करनी चाहिए